हाई मैं हूँ सुश्मिता और आपकी क्रिप्टो गाइड और आज हम बात करने वाले हैं पियर टू पियर के बारे में पियर टू पियर या पी टू पी एक ऐसा डिस्टिप्यूटर नेट्वरकिंग या कम्प्यूटिंग आर्किटेक्चर है जिसमें वाक्लोट के सारे कम्प्यूटर सिस्टम में डिस्टिप्यूट किया गया है और हर एक सिस्टम एक नोट या पियर की तरह आक्ट करता है पी टू पी से अनेक तरह के डिजिटल डेटा शेर करने का नेटवरक बनाया जा सकता है एक P2P network में हर peer को node कहा जाता है और इनहीं की वज़े से network काम करता रहता है इसका मतलब हर peer या node एक client और server दोनों की तरह act करता है सारे peers एक ही तरह का role play करते हैं digital data broadcast करते हुए P2P network अपने users base की functioning से sustain होता है जो की resources provide और इस्तमाल दोनों काम ही करते हैं इसमें कोई central server या host नहीं होता है जिस वज़े से P2P systems ज़्यादा resistant होते हैं cyber attacks से जितने ज्यादा users उतनी ज्यादा security शुरुवात में bitcoin बनाने का मूल उद्देश ही यही था कि एक peer-to-peer exchange of currency मिल सके इस mode में ज्यादा transparency होती है और ये था peer-to-peer झाल झाल झाल